नमस्कार दोस्तों, देखिए आज के वीडियो में हम लोग ग्रामीण विकास का MCQ करेंगे, जो बहुत इंपॉर्टेंट MCQ है। इसमें से कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो मैंने खुद डिज़ाइन किए हैं, जो आप लोगों की आगामी जो ADEO का एग्ज़ाम है उसमें आने की पूरी तरीके से संभावना है उसकी, उन क्वेश्चंस की। और कुछ क्वेश्चंस दो चार पाँच क्वेश्चंस जो है वो मैंने प्रीवियस ईयर पेपर से लिए हैं, जो कुछ क्वेश्चन 2017 के पेपर में आए हुए हैं और एक दो क्वेश्चन जो है वो 2012 के पेपर में आए हुए हैं। लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन मैंने खुद डिज़ाइन किए हैं जो आपके पेपर में बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आने के लायक है। ठीक है, उन सब चीज़ों को देखते हुए मैंने ये क्वेश्चंस को बनाए हैं। आप सबको आप जानते हैं मैंने पहले भी MCQ करवाया था, तो आप लोग मेरे पढ़ाने का तरीका जान रहे हैं। आप सबको इसको वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को पढ़ने के बाद अटेम्प्ट करके देखना है कि खुद से आप लोगों को कितना क्वेश्चन बन रहा है, और जितने क्वेश्चंस बने उनको, उनकी संख्या को आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है, और साथ ही साथ उसके साथ ये भी बताना है कि आप लोग को ये जो वीडियो है वो कैसी लगी। ठीक है, आप सबको ये पता होगा, जो नए हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ कि ग्रामीण विकास को पूरा हम लोगों ने एक एक टॉपिक को डिटेल में पूरा कवर कर चुके हैं। जो स्टूडेंट्स नए हैं वो जाके प्लेलिस्ट में, ग्रामीण विकास वाले प्लेलिस्ट में जाके पूरी क्लासेस दे सकते हैं। 27 क्लास में हम लोगों ने ग्रामीण विकास को ख़त्म किया है पूरी तरीके से, परसों ही हम लोगों ने ख़त्म किया है। ठीक है, उसके अलावा पंचायती राज भी हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, ग्राम सभा को हम लोगों ने ख़त्म किया है, कॉन्स्टिट्यूशन की वीडियो भी हमारे चैनल पर उपलब्ध है, और करंट अफेयर्स की वीडियो भी छः महीने का करंट अफेयर्स दिसंबर 2021 से लेके पूरा पूरा अवेलेबल है। जो नए स्टूडेंट्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और उसके बाद फिर जाकर जो है ग्रामीण विकास को पहले थ्योरी पोर्शन को देख सकते हैं, और थ्योरी के बाद MCQ करें। और MCQ थ्योरी ना भी देखें तो भी MCQ, MCQ आपको समझ में आएगा पूरी तरीके से। और आप सब ये भी जानते हैं कि मैं MCQ की मैं क्वेश्चंस की संख्या थोड़ी भले कम हो, लेकिन उन सब के बीच में आप लोगों को कई सारे ऐसे क्वेश्चंस, कई सारे ऐसे फैक्ट इसमें कवर करवा देता हूँ। ठीक है, ये सब चीज़ें भी आप लोग जान ही रहे हैं, तो इसमें भी हम लोग उसी तरीके से करेंगे। एक क्वेश्चन के अंदर जितने भी फैक्ट्स हैं मैं आप लोग को बताते हुए चलूँगा, आप लोग पढ़ते हुए चलिएगा उसको। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन से। वाटरशेड प्रबंधन के अंतर्गत सब वाटरशेड में कितनी भूमि आती है? ठीक है, वाटरशेड प्रबंधन वाला टॉपिक अपन पढ़े थे, तो उसमें मैंने क्या बताया था, आकार, जल निकासी और भूमि उपयोग पैटर्न के आधार पर उसको क्या वाटरशेड को वर्गीकृत किया गया, मतलब टाइप्स ऑफ वाटरशेड। वाटरशेड को कितने टाइप होते हैं, तो मैंने बताया था macro watershed, sub watershed, mini watershed, micro watershed, mini watershed, ये सब होते हैं। तो उसमें से ये पूछा है कि सब वाटरशेड के अंतर्गत कितनी भूमि आती है, तो ऑप्शन ए पचास हज़ार हेक्टेयर से कम, ऑप्शन बी सौ से हज़ार हेक्टेयर, ऑप्शन सी एक से सौ हेक्टेयर, ऑप्शन डी दस हज़ार से पचास हज़ार हेक्टेयर। तो ऑप्शन ए सबसे पहले देखते हैं क्या आता है, पचास हज़ार हेक्टेयर से कम को क्या बोलते हैं, मैक्रो वाटरशेड। ठीक है, मैक्रो वाटर शेड, ठीक। सौ से हज़ार हेक्टेयर, सौ से हज़ार हेक्टेयर को क्या कहते हैं? Micro watershed, micro watershed. एक से सौ हेक्टेयर, एक से सौ हेक्टेयर को कहते हैं mini watershed, mini watershed. तो इसमें क्या पूछा है? सब वाटरशेड। तो सब वाटरशेड के अंतर्गत क्या आएगा? दस हजार से पचास हजार हेक्टेयर जो है ये आएगा सब वाटरशेड के अंतर्गत, ठीक। तो ये ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन क्वेश्चन वन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दस से पचास हजार हेक्टेयर। और इसके अंतर्गत सौ से हजार हेक्टेयर में क्या आता है? माइक्रो वाटरशेड। हजार से दस हजार हेक्टेयर अगर कहीं बोला, हजार से दस हजार हेक्टेयर, तो ये आता है आपका मिली वाटरशेड के अंतर्गत। देखो मिली और मिनी में कंफ्यूज मत हो जाना। मिनी वाटरशेड में कितना आता है? एक से सौ हेक्टेयर। मिली वाटरशेड में कितना आता है? हजार से दस हजार हेक्टेयर, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा डी, सब वाटरशेड के अंतर्गत दस से पचास हजार हेक्टेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। सेकंड नंबर का <clears throat> सेकंड नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। एकीकृत वाटरशेड विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? ठीक है, तो ये वाटरशेड कार्यक्रम के तहत एक परियोजना है, एकीकृत वाटरशेड विकास कार्यक्रम, उसकी शुरुआत कब हुई थी पूछ रहा है। पंद्रह जून दो हज़ार पाँच, बारह अक्टूबर दो हज़ार पाँच, उन्नीस सौ तिहत्तर और एक अप्रैल दो हज़ार आठ। देखिए पंद्रह जून दो हज़ार पाँच, ये इस, इस दिन क्या शुरुआत हुआ था? तो सूचना का अधिकार अधिनियम, सूचना का अधिकार अधिनियम अधिनियमित हुआ था, अधिनियमित हुआ था मतलब राष्ट्रपति का सिग्नेचर हुआ था। बारह अक्टूबर दो हज़ार पाँच से सूचना का अधिकार अधिनियम क्या हुआ था? लागू हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर में चालू हुआ था मरुभूमि विकास कार्यक्रम। उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू हुआ था सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम, सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? एकीकृत वाटरशेड विकास कार्यक्रम की शुरुआत एक अप्रैल दो हज़ार आठ से हुई थी, ठीक है। तो इसके अंतर्गत ये तीनों डेट को भी आपको इंपॉर्टेंट रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है तीनों डेट को। तो तीन चार क्वेश्चन इसमें तो यही क्वेश्चन से करवा दिया हूँ, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है, सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत केंद्र सरकार ने आवेदन फीस कितनी तय की है? ठीक है, तो ऑप्शन ए है दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन, ऑप्शन बी है पचास रुपये प्रतिदिन, ऑप्शन सी है दस रुपये प्रतिदिन, ऑप्शन डी है पंद्रह रुपये प्रतिदिन। तो दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन क्या है? दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन जो है, यदि जन सूचना अधिकारी आवेदन लेने से मना करता है, आप आवेदन करेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम के तहत किसी जानकारी को लेने के लिए, तो जन सूचना अधिकारी आवेदन लेने से मना करता है तो तय सीमा के में सूचना नहीं देता या फिर अगर उपलब्ध नहीं कराता अथवा गलत या भ्रामक जानकारी देता है तो देरी के लिए दो सौ पचास रुपये दिया जाता है, ठीक है। यह है कितना देरी के लिए कितना दिया जाता है? दो सौ पचास रुपये दिया जाता है। और पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माना, मतलब अधिकतम जो है, है ना, दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन के हिसाब से पच्चीस हज़ार रुपये तक का जुर्माना जो है उसके अधिकारी के वेतन से काट ले दिया, काट लिया जाता है और फिर उसके बाद फिर उसको सूचना भी देनी पड़ती है। ठीक है, तो ये ऑप्शन ए तो होगा नहीं। इसमें क्या पूछा है, केंद्र ने आवेदन फीस कितनी रखी है, ठीक है, पचास रुपये प्रतिदिन। ऑप्शन बी है पचास रुपये प्रतिदिन। तो जब आप लोक सूचना अधिकारी निर्धारित समय सीमा के भीतर सूचना नहीं देते हैं तब आप अपील करेंगे प्रथम अपील अधिकारी से, प्रथम अपील अधिकारी से, ठीक है। तो प्रथम अपील अधिकारी क्या करेगा, प्रथम अपील अधिकारी या जो वरिष्ठ अधिकारी रहेगा वो तीस दिनों के भीतर आपको सूचना देगा। तो प्रथम अपील अधिकारी से आप जब आ, उसकी शिकायत करेंगे तो फिर आपको पचास रुपये क्या देना पड़ेगा, शुल्क देना पड़ेगा। तो ऑप्शन बी भी नहीं होगा। ऑप्शन सी दस रुपये, ये प्रतिदिन को काट दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन सी आ जाएगा आंसर दस रुपये। तो दस रुपये जो रहेगा आपको आवेदन शुल्क देना पड़ेगा। बाकी दो सौ पचास रुपये देरी के लिए देना पड़े, जो रहता है अधिकारी के प्रतिदिन के हिसाब से देना पड़ता है दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन, और पचास रुपये जो प्रतिदिन जो है वो प्रथम अपील अधिकारी को शुल्क के रूप में देना पड़ता है। तो ऑप्शन ए बी दोनों नहीं आएगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सामाजिक अंकेक्षण की प्रक्रिया के लिए जॉब कार्डधारी मजदूर परिवार से एक सदस्य की नियुक्ति की जाती है जिसकी आयु क्या होनी चाहिए। देखिए, सामाजिक अंकेक्षण की प्रक्रिया के लिए जो सामाजिक अंकेक्षण इकाई होती है, छत्तीसगढ़ सामाजिक अंकेक्षण इकाई, उसमें तो अलग सदस्य होते हैं, उसको आप लोग देखिएगा। एक सचिव होता है जो उसका अध्यक्ष होता है, उसके बाद एनजीओ के सदस्य होने चाहिए उसमें, है ना, वरिष्ठ अधिकारी होने चाहिए। तो ये सब चीज़ें मैं बता चुका हूँ पहले। तो इसमें क्या किया जाता है, जिस जॉब, एक जॉब कार्डधारी परिवार, मजदूर परिवार है, उससे भी एक सदस्य का चुनाव किया जाता है जो अट्ठारह वर्ष से ऊपर की आयु का होना चाहिए। ठीक है, उसकी आयु कितनी होनी चाहिए, अट्ठारह वर्ष, और अट्ठारह वर्ष से अधिक होनी चाहिए, यानी 18 से 25 वर्ष की आयु होनी चाहिए उसकी, और 18 से 25 वर्ष, और वो बारहवीं पास होना चाहिए, बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए। ये दो रिक्वायरमेंट है उसका। तो जॉब कार्डधारी परिवार का ऐसे सदस्य जो 18 से 25 वर्ष जिसकी आयु है और बारहवीं क्लास उत्तीर्ण है, उसको क्या किया जाएगा, उसको सामाजिक अंकेक्षण की प्रक्रिया के लिए चुना जाएगा। ठीक है, तो उसमें से भी शामिल रहेगा। तो इसमें क्या है ऑप्शन, ऑप्शन ए दस से बीस, ऑप्शन बी पाँच से दस, ऑप्शन सी अट्ठारह से पच्चीस वर्ष। ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, समझ रहे हैं आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के दूसरे चरण के अंतर्गत केंद्र और राज्य के बीच वित्तीय अनुपात कितना है। ठीक है, तो ऑप्शन ए पचहत्तर अनुपात पच्चीस, ऑप्शन बी सत्तर अनुपात तीस, ऑप्शन डी नब्बे अनुपात दस और ऑप्शन डी सिक्सटी रेशियो फोर्टी। तो कितना अनुपात है स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के दूसरे चरण के अंतर्गत। ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण अपन पढ़ चुके हैं, तो दूसरे चरण के अंतर्गत वित्तीय अनुपात है ऑप्शन डी सिक्सटी रेशियो फोर्टी। ठीक है, ऑप्शन डी सिक्सटी रेशियो फोर्टी, जहां पर सिक्सटी क्या है केंद्र सरकार का और फोर्टी क्या है राज्य सरकार का। ये राज्यांश मतलब क्या होता है, जो वित्त होगा उसका साठ परसेंट केंद्र सरकार देगी और चालीस प्रतिशत राज्य सरकार देगी। ठीक है, तो ये ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत plastic waste management system unit के लिए प्रति ब्लॉक कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? देखिए क्या पूछ रहा है, plastic waste management system unit के लिए प्रति ब्लॉक कितना राशि दिया जाता है? Option A चार लाख, ऑप्शन बी दस लाख, ऑप्शन सी सोलह लाख, ऑप्शन डी पंद्रह लाख। तो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट के लिए कितना राशि का प्रावधान किया गया? ऑप्शन सी सोलह लाख रुपए। प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम का मतलब क्या होता है, मैंने बताया था आप लोग को, आ, मतलब plastic waste management system unit लगाना है, मतलब प्लास्टिक क्या है, डिकम्पोज नहीं किया जा सकता प्लास्टिक को, ठीक है। तो वो क्या करता है, भूमि की उर्वरक क्षमता को घटा देता है, वो डिकम्पोज नहीं होता है। तो इसके लिए प्लास्टिक वेस्ट को मतलब कि डिकम्पोज करने के लिए जो यूनिट लगाया जाएगा, जो प्रोसेसिंग करके उसको डिकम्पोज किया जाएगा, उसके लिए हर ब्लॉक को कितना दिया जाएगा, सोलह लाख रुपए प्रति यूनिट, एक यूनिट के लिए दिया जाएगा सोलह लाख हर ब्लॉक को, प्रति ब्लॉक, जिसका अंशदान कितना रहेगा स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत ये 16 लाख में से 100% हिस्सा जो रहेगा वो कौन देगा, स्वच्छ भारत मिशन के तहत 100% फंड प्रोवाइड किया जाएगा और वित्त आयोग 0% देगा। ये मैं बताया था, आप लोग डिटेल में जाके देख सकते हैं उसको। फीकल स्लज मैनेजमेंट सिस्टम के लिए प्रति ब्लॉक कितना दिया जाएगा, फीकल स्लज मैनेजमेंट के लिए दो सौ तीस रुपये प्रति ब्लॉक। अगर इसी तरीके से ये भी पूछ सकता है फीकल स्लज मैनेजमेंट के लिए प्रति ब्लॉक कितना दिया जाएगा। गोवर्धन प्रोजेक्ट के लिए कितना दिया जाएगा, पचास लाख प्रति जिला। गोवर्धन प्रोजेक्ट के लिए कितना, पचास लाख प्रति जिला, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको तीन चार फैक्ट आपने को मैंने याद करवा दिए, ठीक है। इसको सबको ध्यान रखिएगा, ये कुछ भी पूछ सकता है, ठीक, तो ध्यान रखिएगा। और एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस, प्रशासनिक खर्च कितना, परियोजना लागत का एक प्रतिशत, इसको भी ध्यान रख लेना, ठीक। तो ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सातवां, सहकारी बैंकों का नारा क्या है? देखिए मैं आपको बताया था सहकारी बैंक, सहकारी बैंक क्या होते हैं, जो किसानों को ऋण देते हैं। तो ऋण देने के लिए सबसे उपयुक्त बैंक कौन सा माना गया है, सहकारी बैंक माना गया है। ये क्वेश्चन आ चुका है, ये भी याद रखना। ऋण लेने के लिए, किसानों को ऋण लेने के लिए सबसे सर्वाधिक उचित बैंक, सबसे अच्छा बैंक किसे माना गया है, तो सहकारी बैंक को माना गया है, ठीक है। ऋण देने का काम करते हैं सहकारी बैंक, कम ब्याज दर पर ऋण देते हैं, ठीक। तो सहकारी बैंक का नारा क्या है, उनका नारा ए वंदे मातरम, बी सहकारिता करो, सी कर्तव्य करो और डी काम करो। तो ये मैं बताया था, उनका नारा है डी काम करो, ठीक। ऑप्शन हो जाएगा डी काम करो। और उनका अगर कहीं मूल मंत्र पूछा, मूल मंत्र, तो मूल मंत्र क्या आएगा, one for all and all for one, one for all and all for one. ये क्या है, ये उसका मूल मंत्र है। और नारा क्या है, नारा क्या है, काम करो, ठीक है। तो इसको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सहकारी बैंक का पंजीयन कहाँ किया जाता है?
देखिए सहकारी बैंक के लिए रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है, तो सहकारी बैंक के, का पंजीयन कहाँ किया जाता है? Option A reserve bank, option B state bank, option C registrar of cooperative society और डी रजिस्ट्रार जनरल के पास। तो ऑप्शन आएगा इसका सही answer option C registrar of cooperative society. और इसकी स्थापना जो है, एक चीज़ और याद रखना, स्थापना सहकारी बैंक का किस लिए, अ, किसके तहत किया जाता है? राज्य सहकारी समिति अधिनियम, राज्य सहकारी समिति अधिनियम, इस अधिनियम के तहत क्या किया जाता है? इसकी स्थापना की जा सक, की जाती है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है और ये तो इंपॉर्टेंट है ही, सहकारी बैंकों का पंजीयन कहाँ किया जाता है, किया जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, सांसद आदर्श ग्राम योजना के तृतीय चरण के अंतर्गत कितने गांवों का चयन किया गया? नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है, सांसद आदर्श ग्राम योजना के तृतीय चरण के अंतर्गत कितने गांवों का चयन किया गया? ऑप्शन ए सोलह गांव, ऑप्शन बी चौदह गांव, ऑप्शन सी तेरह गांव और ऑप्शन डी यहाँ पर लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है, डी है बारह गांव। ठीक है, तो ध्यान रखिए, सांसद आदर्श ग्राम योजना, सांसद आदर्श ग्राम योजना, इसका जो चर, जो अभी कौन सा चल रहा है, दो हज़ार उन्नीस से चौबीस वाला चरण चल रहा है। ठीक है, तो सांसद आदर्श ग्राम योजना का पहला चरण कब चला? दो हज़ार चौदह से उन्नीस और उस इसकी, ठीक है, और दूसरा चरण सांसद आदर्श ग्राम योजना का उन्नीस से चौबीस। तो अब दूसरे चरण के अंतर्गत टोटल आठ चरण चल रहे हैं। सांसद आदर्श ग्राम योजना उन्नीस से चौबीस वाला चल रहा है, ठीक है, उसके अंतर्गत टोटल आठ चरण चल रहे हैं। तो इन आठ चरणों में तीसरे चरण के अंतर्गत कितने गांवों का चयन किया गया पूछ रहा है, तो तीसरे चरण के अंतर्गत बारह गांवों का चयन किया गया है। ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा, यहाँ पर नीचे लिखा हुआ ऑप्शन डी बारह गांव। ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा, वहां पर मैं मिटा नहीं रहा हूँ, ऑप्शन डी है बारह गांव। अब यहाँ पर लिखा है सोलह गांव, तो द्वितीय चरण के अंतर्गत ये जो आठ चरण चल रहे हैं उसमें सेकंड द्वितीय चरण के अंतर्गत सोलह गांव का चयन किया गया है और बी है चौदह गांव। ठीक, अब इसमें चौ-, चौथे चरण के अंतर्गत सोलह गांव हैं। ठीक है, तो द्वितीय और दूसरे और चौथे चरण के अंतर्गत, दूसरे और चौथे चरण के अंतर्गत सोलह सोलह गांव का चयन किया गया है। उसके बाद छठवें चरण के अंतर्गत बारह गांव का चरण चयन किया गया। इस तरीके से आप इसको देख लीजिएगा। ठीक है, और इसके अतिरिक्त सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत कब हुई थी? ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार चौदह इसकी शुरुआत हुई थी, ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार चौदह। जयप्रकाश नारायण जी इसके कहते हैं लोकनायक कहते हैं, इन्हें लोकनायक की उपाधि दी गई है, उनकी जयंती के दिन सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत हुई थी। तो सांसद आदर्श ग्राम योजना के तृतीय चरण के अंतर्गत कितने गांव? बारह गांव, ऑप्शन डी यहां पर लिखा होगा, ऑप्शन डी ये आएगा आपका बारह गांव राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन की शुरुआत कब की गई थी? ए 21 फरवरी 2016, बी 11 अक्टूबर 2014, सी 2 फरवरी 2006 और डी 25 दिसंबर 2000। इसका आंसर आ जाएगा ए 21 फरवरी 2016 श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन की शुरुआत। 11 अक्टूबर 2014, 11 अक्टूबर 2014 को अभी बताया हूं, सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत की गई थी। दो फरवरी दो हज़ार सोलह, दो हज़ार, दो फरवरी दो हज़ार छः नरेगा, नरेगा की शुरुआत की गई थी। 25 दिसंबर 2000 प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती 25 दिसंबर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, तो इसका आंसर आ जाएगा ए। इसी तरीके से बी सी डी को भी याद रखना, तीन फैक्ट यहीं पे याद करवा दिया हूँ, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वाटरशेड प्रबंधन के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन्हें विकसित करने को उच्च प्राथमिकता दी गई है? अवक्रमित भूमि, बी वर्षा सिंचित कृषि योग्य भूमि, सी ए और बी दोनों, और डी सभी उपलब्ध भूमि। देखिए ये 2017 का क्वेश्चन है, 2017 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्या आएगा इसका आंसर? देखिए पहले सबसे पहले अवक्रमित भूमि समझते हैं क्या होता है। तो मैंने आप लोगों को समझाया था इस चीज़ को, अवक्रमित भूमि को, कि ऐसी भूमि जो प्राकृतिक आपदा, किसी भी प्राकृतिक आपदा या फिर प्रदूषण है ना, या फिर मिट्टी के कटाव या किन्हीं भी कारणों से क्या हो गई है, प्रदूषित हो चुकी है, ऐसी हो चुकी है, उपजाऊपन उसका खत्म हो चुका है, उस भूमि को कहते हैं अवक्रमित भूमि, ठीक है। तो ऑप्शन ए समझ में आया। और बी वर्षा सिंचित कृषि योग्य भूमि। तो वाटरशेड प्रबंधन के अंतर्गत किन्हें विकसित करने को प्राथमिकता दी गई है? तो ए ऐसी भूमि जिनको प्राकृतिक आपदा से जिनका उप, उपजाऊपन कम हो गया है वो तो है ही है, और वर्षा सिंचित कृषि भूमि, ऐसी कृषि भूमि जो केवल वर्षा पे सिंचित है, मतलब प्राकृतिक संसाधन मतलब कि बोर वगैरह वहाँ पे नहीं है, मतलब कि मानव जनित जो वर्षा के मतलब कि सिंचाई के साधन है वहाँ पर उपलब्ध नहीं है, ऐसे लोगों को, ऐसे चीज़ों को वहाँ पर वाटरशेड प्रबंधन के अंतर्गत उनका चयन करके उनको विकास करने की योजनाएँ चलाई जा रही है। तो ऑप्शन इसका आ जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, ठीक है। 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है, अच्छे से याद रखना इसको। ऑप्शन सी आ जाएगा, ए और बी दोनों, इन दोनों को प्राथमिकता दी जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुद्रा योजना के अंतर्गत शिशु ऋण योजना में कितने रुपए की राशि स्वीकृत करने का प्रावधान है? मुद्रा योजना के अंतर्गत शिशु ऋण योजना में कितने रुपए की राशि स्वीकृत करने का प्रावधान है? इसको सुधार लीजिएगा, यहाँ पर यह आएगा आपका राशि है, कितनी रुपए की राशि स्वीकृत करने का प्रावधान है। ऑप्शन ए पचास हजार, ऑप्शन बी एक लाख, ऑप्शन सी पाँच लाख और ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो आप सबको पता है मुद्रा योजना के अंतर्गत, अब देखते हैं अपन मुद्रा योजना। मुद्रा योजना के अंतर्गत तीन प्रकार के ऋण होते हैं, शिशु, किशोर और तरुण। तो शिशु ऋण के अंतर्गत कितना आता है? पचास हजार की राशि स्वीकृत की जाती है। किशोर ऋण के अंतर्गत पचास हजार से पाँच लाख और तरुण ऋण के अंतर्गत पाँच से दस लाख, ठीक है, पाँच से दस लाख। तो ये क्या पूछा है? शिशु ऋण योजना के अंतर्गत पचास हजार की राशि स्वीकृत की जाएगी, तो ऑप्शन क्या आ जाएगा? Option A is a right answer, ठीक है। समझ गए? शिशु ऋण, किशोर ऋण, तरुण ऋण, तीनों को याद रखना। और आप सब कमेंट करके बताएंगे मुद्रा योजना कब से शुरुआत हुई थी मुद्रा योजना की, ठीक, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से कौन से वाणिज्य बैंक वाणिज्यिक बैंकों की श्रेणी में आते हैं? देखो वाणिज्यिक बैंक क्या होते हैं सबसे पहले ये देखते हैं, ठीक है। वाणिज्यिक बैंक वे बैंक होते हैं जो क्या करते हैं, आपको आप जिसमें आपका सेविंग अकाउंट रहता है, ठीक है, जिसमें आप अपना सेविंग अकाउंट खुलवा सकते हैं, उससे पैसे वगैरह ट्रांजेक्शन कर सकते हैं और उससे ऋण ले सकते हैं, जो पब्लिक को ऋण देते हैं, ठीक है, वो सब क्या कहते हैं, वाणिज्यिक बैंक। अब वाणिज्यिक बैंकों के अंतर्गत कौन कौन से बैंक आते हैं? पहला तो एक तो आते हैं निजी बैंक, ठीक है, निजी बैंक, और दूसरा क्या आते हैं, लोक क्षेत्रक, लोक क्षेत्रक बैंक, ठीक। तो इसमें क्या पूछा है, वाणिज्यिक बैंकों की श्रेणी में कौन कौन से आते हैं? तो पहला निजी ए, ए है निजी बैंक, दूसरा बी है लोक क्षेत्रक बैंक, सी है ए और बी दोनों, और डी है सहकारी बैंक। तो क्या आ जाएगा option A, option C, A और बी दोनों, निजी बैंक और लोक क्षेत्रक बैंक दोनों ये होते हैं वाणिज्यिक बैंकों की श्रेणी में आते हैं। सहकारी बैंक अलग टाइप के बैंक है जो किसानों को ऋण देने का काम करते हैं, ठीक है, कम ब्याज दर पर, ये अलग टाइप का बैंक आ जाता है। और उसी तरीके से निजी बैंक में, निजी बैंक में कौन कौन सा आ जाएगा, आईसीआईसीआई, एक्सिस, ये सब बताया था। भारत के निजी बैंक, विदेशी बैंक। लोक क्षेत्रक बैंक में क्या आ गया, राष्ट्रीयकृत बैंक एसबीआई और, ठीक है, राष्ट्रीयकृत बैंक एसबीआई जैसे वो सब चीज़ आते हैं लोक क्षेत्रक बैंक के अंतर्गत, ठीक। इसके अंतर्गत और कौन कौन से बैंक होते हैं, राज्य सहकारी बैंक, सहकारी बैंक एक अलग चीज़ है, ठीक। तो ये हो गया आपका तेरहवां क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए फोर्टीन्थ नंबर का क्वेश्चन देखते हैं अब। कोविड नाइन्टीन के प्रभाव के कारण विभिन्न प्रदेशों से वापस आए राज्य के प्रवासी श्रमिकों की आजीविका के लिए कौन सी योजना की शुरुआत की गई है? लास्ट क्लास में इसको बताया था। ऑप्शन ए उत्थान परियोजना, ऑप्शन बी बीसी सखी, सी कृषि सखी और डी मिलाप परियोजना। तो देखिए ये जो बीसी सखी है वो कि किस लिए है? बैंकिंग सेवाओं के लिए, बैंकिंग सेवाओं के लिए। देखिए स्व सहायता की महिलाएं जो हैं वो आ, उनको इसमें इन्वॉल्व किया गया है और वो घर घर जाकर क्या करते हैं, जो ग्रामीण परिवार हैं, बीपीएल परिवार है, उनको बैंकिंग सेवाओं का लाभ देते हैं। मतलब कि जैसे कि सेविंग अकाउंट खुलवाना है और आपका पैसा देना है, पैसा निकालना है, पैसा जमा करना है, ये सब बैंकिंग सेवाओं का लाभ प्रदान करने के लिए बीसी सखी कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। कृषि सखी, कृषि सखी की शुरुआत क्या की गई है? पहला तो एक पशुधन है ना, पशुधन और जैविक खेती, जैविक खेती इसको बढ़ावा देने के लिए, इसके लिए प्रेरित करने के लिए किसानों को बीसी सखी, कृषि सखी का कृषि सखी कार्यक्रम चलाया जा रहा है। पशुधन के लिए प्रोत्साहन करने और जैविक खेती के लिए प्रोत्साहित करने के लिए किसानों को भी कृषि सखी कार्यक्रम चलाया जा रहा है। तो इसमें कोविड नाइन्टीन प्रभाव के कारण विभिन्न प्रदेशों से वापस आए राज्य के प्रवासी श्रमिकों की आजीविका के लिए मिलाप परियोजना की शुरुआत की गई। तो ऑप्शन डी आ जाएगा इसका, मिलाप परियोजना। देखिए कोविड नाइन्टीन के दौरान आप लोग देखा यूपी, बिहार सब जगह अदर स्टेट से अमन प्रवासी श्रमिक जो है वो काम करने के लिए गए थे, वो वहाँ से आ रहे थे, तो उनकी आजीविका के लिए चालू किया गया था मिलाप परियोजना। और ऑप्शन ए उत्थान परियोजना, ये आदिवासी श्रम, आदिवासी लोगों के लिए है, इसको आप लोग देखिएगा, ठीक है, इसको आदिवासी लोगों के लिए, ठीक है, तो उत्थान परियोजना, तो ऑप्शन ए आ जाएगा, ऑप्शन डी मिलाप परियोजना।
नेक्स्ट देखते हैं पंद्रहवा क्वेश्चन, स्व सहायता समूह के पंचसूत्र के अंतर्गत शामिल नहीं है। ए नियमित साप्ताहिक बैठक, बी नियमित साप्ताहिक बचत, डी ए सी नियमित लोन लेना और डी सही हिसाब किताब। तो पंचसूत्र में बताया था आप लोग को नियमित साप्ताहिक बैठक शामिल है, नियमित साप्ताहिक बचत शामिल है, नियमित लोन लेना ये शामिल नहीं है। तो सबसे पहले इसको टिक कर लेना, क्या नहीं है पूछा है, तो सी नियमित लोन लेना शामिल नहीं। ऑप्शन डी नियमित सही हिसाब किताब ये तो शामिल है ही, ठीक है। और इसके अंतर्गत क्या क्या शामिल हैं, स्व सहायता समूह के पंचसूत्र के अंतर्गत क्या क्या शामिल है। और देखिए नियमित आंतरिक लेन देन, तो एक तो शामिल है साप्ताहिक बैठक, ये हो गया फर्स्ट, ये हो गया सेकंड, ये हो गया तीसरा, चौथा शामिल है नियमित आंतरिक आंतरिक लेन देन, है ना। और एक चीज क्या शामिल है, नियमित उधार वापसी, उधार वापसी। ये पांच सूत्र हैं जो मैंने बता दिए हैं। ऑप्शन सी जो है नियमित लोन लेना ये शामिल नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। ये पंद्रह क्वेश्चन जरूर है, लेकिन इससे आप लोग के तीस से पैंतीस क्वेश्चन जो है वो बन गए होंगे। इसके फैक्ट आपको पता चले होंगे। इसको अच्छे से नोट करके रखिएगा, याद रखिएगा। कितने क्वेश्चन आप लोगों ने अटेम्प्ट किया कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। और आप लोग को अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।